जय श्री महाकाल, जय श्री महाकाल। दोस्तों, आप सभी का आपके अपने चैनल ओम चो में एक बार फिर से बहुत स्वागत है, बहुत आभार है। दोस्तों, आप सभी को यदि अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को आप सब्सक्राइब करेंगे और घंटी के बटन भी दबाएंगे। साथ ही साथ आप चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ ही दोस्तों कमेंट्स में जय श्री महाकाल लिखें और दोस्तों इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें यदि आपको अच्छा लगे तो। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक चमत्कारी मंत्र की। वो चमत्कारी मंत्र जो शायद आपका जीवन बदल सकता है, वो चमत्कारी मंत्र जो जीवन में आपकी सारी समस्याओं का समाधान आपको दे सकता है। तो हमारी पूरी कोशिश रहेगी कि एक चमत्कारी मंत्र जिस जिसे जो आप जान जाएंगे तो मुझे लगता है कि आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। कई सारे जातकों को कई सारी परेशानियाँ होगी, परेशानियों का मैं नाम नहीं गिनाऊंगा, आपकी जो भी परेशानी हो, लेकिन याद रहे कि परेशानी इस तरह की ना हो कि किसी व्यक्ति का आप उस उस सिलसिले में अहित करना चाहें। परेशानी उदाहरण के लिए फॉर एग्जांपल में कि अगर आपको संतान नहीं हो पा रही है, आपको नौकरी अच्छी नहीं मिल पा रही है, आपके घर में कलह होता है, शांति चाहते हैं आप, और आप बहुत बार डिप्रेशन में चले जाते हैं, तो छोटी-छोटी समस्याएं वो अपने सीमित तक आपको खुद जो भी आपकी समस्या हो आप उस समस्या के लिए इस मंत्र का उच्चारण कर सकते हैं। दूसरी बात है कि ये जो मंत्र है ये मंत्र पूरी ईमानदारी से, पूरी शिद्दत से करें तो आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। दोस्तों मंत्र मैं आपको बता देता हूँ, उसके बाद और थोड़ी सी सावधानियाँ उन चीज़ों पर आप फोकस करेंगे तो आपको फ़ायदा होगा। मंत्र जो है सबसे पहला और मुख्य मंत्र है वो है श्री राम, सिर्फ राम का नाम पहला। दूसरा ओम नमः शिवाय। तीसरा आपके जो भी इष्ट देवता हैं जिन जिन्हें भी आप मानते हैं उनका नाम स्मरण, गायत्री मंत्र ले लीजिए या महामृत्युंजय मंत्र ले लीजिए। इन सभी मंत्रों में से कोई एक मंत्र आपको लेना है। सभी ईश्वर के ही रास्ते हैं। कोई एक मंत्र जो भी आपको अच्छा लगे वो मंत्र लेना है और कंटिन्यू दोस्तों उसका जाप करना है आपको। जाप के दौरान जरूरी नहीं कि आप किस आसन में बैठे हैं, जरूरी नहीं कि आप किस अवस्था में हैं, चलते फिरते उठते सोते बैठते आप कंटिन्यू इस मंत्र का जाप करें। उदाहरण के लिए यदि आप श्री राम मंत्र का जाप का नाम लेते हैं तो मन में श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम कंटिन्यू करते रहिएगा, बिल्कुल रुकिएगा नहीं। खाते उठते बैठते जो भी काम से आपको थोड़ा सा समय मिलता है, जरूरी नहीं कि आप रोजगार करते हैं, कोई बड़ी बड़ा पोस्ट पे हैं, किसी नौकरी पे हैं, किसी में भी आप कंटिन्यू इसका जॉब जाप करते रहें। आप जैसे ही जाप करेंगे आपको दो चार दिन में जो डिप्रेशन है, स्ट्रेस है, जो काम का जो लोड है, वो सभी जो चीज़ें हैं उनसे आपको एक राहत, आपके मन में एक राहत सी महसूस होगी। ये बिल्कुल इसका बेसिक फैक्ट बताता हूँ।
दूसरा, इस मंत्र के जाप करने में दोस्तों आपके अड़चने हैं, पॉजिटिव अड़चने। पॉजिटिव अड़चने से मतलब ये है कि आप कितनी भी कोशिश कर रहे हैं लेकिन आपको कोई मिलने वाला, कोई आपका बहुत प्रिय व्यक्ति मिलने आ जाएगा, आपको किसी और, आपको कोई बड़ा प्रोजेक्ट मिल जाएगा, या कुछ भी ऐसी चीज़ आपके साथ हो जाएगी कि जिससे आप मंत्र मंत्र की ओर आपका ध्यान आकर्षित नहीं हो, बल्कि उसी काम में आप पूरी तरह से डूबे रहें। ये बहुत से लोगों के साथ हो चुका है और आपके साथ भी ये हो जाएगा। तो इस ओर भी आप ध्यान रखें, नेगेटिव कुछ भी नहीं होगा। जाप करने से पॉजिटिव आपका जो रास्ता है, आपको आपका प्रमोशन होकर आपको और अच्छा पद मिल जाएगा। ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो आपके जीवन में एक भटकाव कह सकता हूँ, इस मंत्र के लिए भटकाव कि आप ये जाप ना कर पाए। ये बिल्कुल प्रैक्टिकली आपको अनुभव में जो बता रहा हूँ वो शेयर किया है मैंने। दोस्तों इसके इतने फ़ायदे हैं, आपको कभी कोई परेशानी नहीं होगा, मन हमेशा शांत रहेगा, आपकी श्रद्धा आस्था और प्रगाढ़ होगी और मजबूत होगी, और जो आपके अनुभव है ना दोस्तों वो अद्भुत रहेंगे। आप सिर्फ रास्ते पे चलेंगे और काफिला ऑटोमेटिकली बन जाएगा। इस तरह के अनुभव भी आप देखेंगे। हमेशा सही, सटीक और ईश्वर आपके साथ रहेगा। कई अनुभव होंगे, आप पंद्रह दिन में खुद इस चीज़ का अनुभव करेंगे और ज़रूर अनुभव जो भी हो वो कमेंट्स में ज़रूर मुझे बताएं। मुझे नहीं पता कि आपको वीडियो कैसा लगा, मेरी जानकारी आपको कैसी लगी, ये व्यक्तिगत अनुभव है जो मैंने आपसे शेयर किया है। आप ज़रूर कमेंट्स में अपनी राय लिखें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी के बटन दबाएं। जय श्री महाकाल, जय श्री महाकाल।